नमस्कार दोस्तों, गुड इवनिंग। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल करियर पॉइंट पे। और देखिए दोस्तों, आज आपका EXAM हो रहा है BIHAR STET सामाजिक विज्ञान का, है ना। सामाजिक सामाजिक विज्ञान का आपका EXAM हो रहा है और इसमें किस टाइप का कोई प्रश्न पूछा जा रहा है ये मैं आपको लेकर आया हूँ, है ना। क्या क्या प्रश्न आपको पूछा गया है first shift and second shift, first shift and second shift में क्या क्या पूछा गया मैं सभी आपको लेकर आया हूँ। और किस टाइप का प्रश्न है और क्या क्या कन्फ्यूजन है कि आप क्या सब्जेक्ट ले सकते हैं, क्या सब्जेक्ट नहीं ले सकते हैं, सभी मैं यहाँ पे विस्तार पूर्वक आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। तो आप हमारे चैनल के साथ बने रहें और पूरा देखें, शुरू से अंत तक देखें और इसको थोड़ा सा शेयर करें ताकि सभी लोग के पास ये न्यूज़ पहुंच सके, ताकि उनको कोई भी कन्फ्यूजन ना हो कि उनको क्या सब्जेक्ट लेना है, क्या सब्जेक्ट नहीं लेना है, है ना। और इससे पहले आपको बता दें कि हमारे चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन प्रेस कर ले, ताकि आपको इसी प्रकार का न्यूज़ मिलते रहें। और हमारे चैनल पर आपको पूरे स्टेट का तैयारी करवाया जा रहा है, पूरा यानी हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स का पूरा आपको तैयारी करवाया गया है। 90 प्रश्न आप परसेंट आपको प्रश्न जो है हमारे सब्जेक्ट से पूछा गया है। जितना भी लड़का आपको EXAM देकर आ रहा है, स्टूडेंट EXAM देकर आ रहा है, विद्यार्थी लोग, वो बता रहे हैं कि सर आपका जो कंटेंट था, आपका जो सेट करवाए थे महा मैराथन क्लास या फिर मैराथन क्लास करवाए हैं, लाइव क्लास करवाए हैं, उससे फाजिल आपको पूछा ही नहीं गया है। चाहे कि आपको ज्योग्राफी हो, हिस्ट्री हो, पॉलिटी हो, है ना, पेडागॉजी हो, सारा प्रश्न आपको मेरे सब्जेक्ट से आपको आएगा, ठीक है। आप तो देख लिए, आपके पास मात्र एक दिन समय बचा है। चलिए देखो, आपको बता रहे हैं कि देखिए सबसे पहले आपको बता दें कि आज आपको EXAM में पूछा क्या गया था। फ़र्स्ट शिफ्ट में देखिए क्या पूछा गया और फ़र्स्ट शिफ्ट में क्या पूछा गया। तो मैं सा-, बहुत सारा प्रश्न आपको लिखा हूँ, तो मैं जैसे आपको बता देता हूँ, जैसे कि नियंत्रक महालेखा परीक्षक से प्रश्न आया था आपको कि इसकी नियुक्ति कौन करते हैं, है ना। मैंने सारा करवा चुका हूँ, पॉलिटी में जाकर देख लीजिए आप। ग्रह से संबंधित मैंने करवाया था, ग्रह से भी क्वेश्चन आपको पूछा जा रहा है, ठीक है। कौन सा ग्रह अपोजिट घूम रहा है, कौन सा ग्रह सूर्य से दूर है, तो आप ग्रह वाला प्रश्न आप जरूर देखिए। एक प्रश्न आपको कन्फर्म है कि ग्रह से पूछा ही जाएगा, ठीक है। हिमालय, हिमालय के बारे में मैंने बताया था कि हिमालय को नदी के आधार पर कैसे बांटा गया है, ठीक है। कुमायूं हिमालय, तीस्ता हिमालय, है ना, किस आधार पर बांटा गया मैंने सारा बताया हूं दोस्तों। पंजाब हिमालय किसके किसके बीच है, तो जाकर आप देख ले, ठीक है। आप टेस्ट दे जाकर के आपको काफ़ी फायदा होगा, क्योंकि इससे ज़्यादा आपको पढ़ा नहीं, पूछा नहीं गया है जितना हम पढ़ा दिए हैं, है ना। और देखिए आपको पूछा गया था कपास, कपास से संबंधित तो मैंने कितना बताया था आपको कि कपास से कपास किस मिट्टी में उत्पादन होता है, कहाँ सबसे ज़्यादा होता है, किस मिट्टी में होता है, उस मिट्टी का निर्माण कैसे होता है, मैं सब चीज़ बताया हूँ कपास से संबंधित। हर एक कपास के बारे में तो लगता है मैंने पचास बार बताया हूँ विस्तार पूर्वक से। और बताया था क्या रबी फसल, खरीफ फसल के बारे में आपको EXAM में पूछा गया है फ़र्स्ट शिफ्ट में। दोस्तों जो मैं प्रश्न बता रहा हूँ ना, ये सब फ़र्स्ट शिफ्ट में आपको EXAM में पूछा गया था। रबी के बारे में पूछा गया था, है ना, रबी फसल के बारे में। तो रबी फसल से संबंधित जितना भी प्रश्न आपको बताए हैं सब आप देख ले, है, ठीक है। खरीफ फसल के बारे में बताया गया है, गुलाबी क्रांति के बारे में पूछा गया था EXAM में, अक्षांश पूछा गया, ग्रह पूछा गया, झील पूछा गया, रेखा पूछा गया, है ना। अक्षांश के बारे में तो मैंने कई बार विस्तार पूर्वक से बता चुका हूँ, अक्षांश और देशांतर के बारे में, ग्रह के बारे में मैंने बताया था, ठीक है। ग्रह से आप जरूर देख ले, एक प्रश्न आपको फिक्स है कि आपको पूछा ही जाएगा, ग्रह अक्षांश देशांतर आपको पूछा जाएगा। झील से संबंधित मैंने एक इंपॉर्टेंट एक या दो वीडियो मैंने बताया, बनाया हूँ सिर्फ झील से संबंधित। अगर वो झील देख लेते हैं ना तो झील भी आपको पूछा जाएगा, एक या दो प्रश्न फिक्स है। रेखा से संबंधित, जैसे भारत पाकिस्तान की रेखा को क्या कहते हैं, भारत आपको चाइना के इस रेखा को क्या कहते हैं, मैंने सब टेस्ट में करवाया हूँ, कितना बार करवा करवा चुका हूँ, तो आप जाकर देख ले, इसको जाकर देख ले। मैं बार बार कर रहा हूँ, अभी आपके पास एक दिन समय है, दो दिन समय है, तो आप पूरा कर ले और अपना तैयारी को आगे कर ले, ठीक है। विक्रम संवत से संबंधित देखिए आपको पूछा गया था, है ना, विक्रम संवत के बारे में आपको पूछा गया था। अभी मैं आपको प्रश्न बता रहा हूँ कि क्या क्या आपको क्वेश्चन आया था EXAM में आज, first shift and second shift. Second shift में देखिए आपको पूछा गया, एक बच्चा ने भी कॉल करके बताया कि सर चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में पूछा गया था, है ना। चंद्रगुप्त मौर्य जो अंतिम समय में कहाँ इसका जो अपना प्राण त्यागा था, श्रवण बेल श्रवण बेलगोला में, है ना, मैं तो कई बार बताया हूँ आपको। और देखिए अमीर खुसरो के बारे में पूछा गया था, सोवियत विघटन के बारे में पूछा गया था, सोवियत सोवियत संघ का विघटन जो हुआ था उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में, मैंने कई बार बता चुका हूँ, पंद्रह देशों में विभाजित हो गया था। ये क्वेश्चन आपको देखिए पूछा गया है। और देखिए क्या आरबीआई के गवर्नर के बारे में पूछ लिया गया, शक्तिकांत दास, मैंने पूछा बताया था आपको कि आरबीआई के वर्तमान गवर्नर कौन है, शक्तिकांत दास, कैवे नंबर के है, पच्चीसवें नंबर के है, मैंने सब बता चुका हूँ दोस्तों। तो आप जाइए ना इसको देख ले। इकोनॉमिक्स में काफ़ी जितना बड़ा बताया हूँ ना, लगभग इससे फाजिल आया ही नहीं है आपको। ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, पॉलिटी, हिस्ट्री, है ना, 90 परसेंट प्रश्न आपको मेरे सेट से आया गया है, ठीक है। आगे चलते देखें, इस आप, आपको बता देते हैं, नेहरू रिपोर्ट के बारे में पूछा गया था आपको, दांडी मार्च पूछा गया है, पाटलिपुत्र की स्थापना कब हुई थी, किसने किया था, ये पूछा गया था आपको। पेडागोजी में देखिए थर्टी प्लस आपको प्रश्न पूछा जा रहा है। पेडागोजी की बात करें तो थर्टी प्लस आपको प्रश्न पूछा जाएगा। कुछ कुछ करेंट अफेयर आपको इकोनॉमिक्स में देखने को मिलेगा, ठीक है, कुछ करेंट अफेयर इकोनॉमिक्स में देखने को मिलेगा। तो पाँच से दस प्रश्न आपको इकोनॉमिक्स भी देखने को मिला जा मिल जा रहा है। और ब्लड रिलेशन आपको क्वेश्चन पूछा जा रहा है, काफ़ी इजी प्रश्न पूछा जा रहा है। ब्लड रिलेशन मैंने बता चुका हूँ रीजनिंग क्लास में, तो आप जाकर देख लीजिए, ठीक है। आपको रीजनिंग पढ़ाया गया है तो ब्लड रिलेशन भी पूछा गया था, रीजनिंग ज़्यादा नहीं पूछा जा रहा है ना, रीजनिंग और मैथ ज़्यादा नहीं है, थर्टी प्लस आपको पेडागोजी ही पूछा जा रहा है, ठीक है दोस्तों। तो ये था दोस्तों आज का जो क्वेश्चन आपको EXAM में पूछा गया है। और जैसे ही कुछ कुछ क्वेश्चन आएगा तो मैं आप सभी को बता दूंगा, है ना। तो आप हमारे चैनल के साथ बने रहें। और देखिए मैं आगे आपको बता रहा हूँ कि आज जो EXAM हुआ था और इसमें जो दो सब्जेक्ट्स आपको EXAM पूछा जा रहा है, EXAM में आपको दो ही सब्जेक्ट से पूछा जा रहा है। और देखिए बहुत सारे बच्चों का क्या कन्फ्यूजन है, तो मैं इस कन्फ्यूजन को आज दूर करने वाला हूँ, ठीक है। तो पूरा देखिए वीडियो। आगे आपको मैं बता रहा हूँ कि देखिए अगर आपका हिस्ट्री और ज्योग्राफी, हिस्ट्री प्लस आपको ज्योग्राफी में से एक सब्जेक्ट तो आपको लेना ही लेना है, कंपलसरी है दोस्तों। इसके अलावे बचा आपको तीन सब्जेक्ट, ये दो तो ले लिए, बचा क्या, दो में से एक ले लिए तो बचा आपका तीन सब्जेक्ट। तीन सब्जेक्ट क्या बच गया, पॉलिटी, पॉलिटी बच गया, नहीं तो आपका इकोनॉमिक्स बच गया, पॉलिटी और इकोनॉमिक्स बच गया। अगर इसमें से हम ज्योग्राफी ले लिए तो हिस्ट्री भी तो बच गया, तो यहाँ हम हिस्ट्री भी ले लेते हैं, ठीक है। तो जो पॉलिटी, हिस्ट्री एंड इकोनॉमिक्स बच गया, तो ज्योग्राफी यहाँ से हम एक ले लिए कंपलसरी, और यहाँ से हम पॉलिटी ले सकते हैं, नहीं तो इकोनॉमिक्स भी ले सकते हैं और हिस्ट्री भी ले सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा। और देखिए और क्या कन्फ्यूजन है, और एक कन्फ्यूजन है कि अगर आपका ज्योग्राफी प्लस सॉरी ज्योग्राफी प्लस हिस्ट्री, तो ये कंपलसरी है आपका। तो ज्योग्राफी और हिस्ट्री कंपलसरी है। इसमें से अब आप हम ले लेते हैं हिस्ट्री। अब हम ले लिए हिस्ट्री तो बचा क्या, बचा हमारा geography plus polity plus economics बच गया। तो इसमें से हमको लेने का मन है ज्योग्राफी, तो हम ज्योग्राफी ले सकते हैं। ये कन्फ्यूजन बहुत सारे लोगों का है कि सर हम हिस्ट्री ले लिए तो हम ज्योग्राफी ले सकते हैं कि नहीं ले सकते हैं। बिल्कुल ले सकते हैं मेरे भाई, बिल्कुल ले सकते हैं। आप हिस्ट्री ले लिए तो आप ज्योग्राफी ले सकते हैं, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। मैंने बहुत सारे बच्चों से बात किया, बहुत सारे स्टूडेंट से बात की, तो वो बताया कि सर ये ऐसा होता है, आप ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक ना। वहाँ आपको ऑप्शन मिलेगा, आप ले सकते हैं, ठीक है। तो ये कन्फ्यूजन था बहुत सारे लोगों का, ठीक है। लेकिन हाँ, आपको ये ये ज़रूरी है कि आपका ज्योग्राफी आना चाहिए, ज्योग्राफी होना चाहिए, प्लस आपको हिस्ट्री होना ज़रूरी है। ज्योग्राफी हिस्ट्री ये कंफर्म है कि ये आपको हंड्रेड परसेंट आपका पढ़ा हुआ होना चाहिए और इसमें से एक सब्जेक्ट आपको लेना ज़रूरी है। इसके अलावे आप आप पॉलिटी ले सकते हैं, इकोनॉमिक्स लेना आपका अनिवार्य है, ठीक है। पॉलिटी इकोनॉमिक्स में से एक लेना जरूरी है। सबसे पहले आपको खुलेगा, आपको क्या, सबसे पहले जैसे ही आपका खुलेगा तो इंस्ट्रक्शन आएगा। इंस्ट्रक्शन के बाद दोस्तों आपको आगे बढ़िएगा, है ना, तो सेकंड इंडेक्स आएगा और सेकंड इंडेक्स में आपको हिस्ट्री ज्योग्राफी में से एक चुन लेंगे। तो हिस्ट्री और ज्योग्राफी में से आपको एक चुनना है। उसके बाद आपको हिस्ट्री पॉलिटी और इकोनॉमिक्स आएगा। अगर ज्योग्राफी इसमें चुन लिए, अगर इसमें से हम ज्योग्राफी चुन लिए तो क्या बचा हमारा, हिस्ट्री अगर लेने का मन है, हमारा एक पेपर और हिस्ट्री लेने का मन है तो हिस्ट्री भी हम ले सकते हैं, नहीं तो हम पॉलिटी भी ले सकते हैं, नहीं तो हम इकोनॉमिक्स भी हम ले सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं होगा आपको, ठीक है। तो ये मैं बता रहा हूँ क्योंकि ये कन्फ्यूजन बहुत सारे लोगों का था, तो आप इसको देख लीजिए, पूरा देखिए और दोस्तों को थोड़ा सा शेयर कर दीजिए ताकि उनको भी पता चल सके कि जो ये कन्फ्यूजन है किसी को कन्फ्यूजन नहीं हो, है ना। तो और भी कोई प्रश्न अगर आएगा दोस्तों तो मैं आप सभी को बताते रहूँगा, है ना। और मैं जितना प्रश्न बताया हूँ, जिससे संबंधित आपको बताया हूँ, जितना मैंने पढ़ा दिया हूँ, इससे फाजिल आपको नहीं पूछा जा रहा है, ये तो कन्फर्म है हंड्रेड परसेंट। क्योंकि बहुत सारे लोगों से बात कर रहा हूँ तो सर सब यही बता रहे हैं कि सर जो आप पढ़ाए हैं, जितना सेट में आप कराए हैं, इससे बाहर नहीं है। तो ठीक है दोस्तों, आ, फिर हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर इसी टाइप का अगर कुछ और आएगा थर्ड शिफ्ट का, अगर जैसे ही आपको प्रश्न आएगा मेरे पास तो मैं आप सभी को बताऊंगा जरूर। तो इसके लिए आपको कुछ करना नहीं है, बस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। थर्ड शिफ्ट का जैसे ही आपको EXAM हो जाएगा तो मैं आपको बताऊंगा थर्ड शिफ्ट का लाइव आकर के कि किस टाइप का आपको EXAM में क्वेश्चन आएगा और किस टाइप का आया था, है ना। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन प्रेस कर ले ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सके थर्ड शिफ्ट का। Thank you दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद।